जय हिंद दोस्तों, वर्दी वाली सीरीज में आपका सबका स्वागत है। आशा करता हूं सभी लोग मस्त, शानदार और जिंदाबाद होंगे। दोस्तों आज मैं आपको उत्तर प्रदेश, आपको उत्तर प्रदेश के जो इतिहास संबंधी क्वेश्चन आते हैं, जो ऐतिहासिक घटना उत्तर प्रदेश में घटित हुई है, उसका आज आप विस्तृत तरीके से अध्ययन करने वाले हैं। यद्यपि इसमें मैंने एमसीक्यू लिए हैं, क्या लिए मित्र? एमसीक्यू लिए हैं जो एग्जाम में बार-बार आते हैं, बार-बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। यदि आप इस सेशन को कंप्लीट देख लेंगे, पूरा देख लेंगे, तो मैं दावे के साथ, विश्वास के साथ, यकीन के साथ कह सकता हूं कि यदि उत्तर प्रदेश का इतिहास संबंधी कोई क्वेश्चन आ जाता है तो इस सेशन से बाहर नहीं जाएगा, इस बात का दावा मेरा। और मैं इस बात को भी कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश की जो भी एग्जाम होते हैं, जो इस उत्तर प्रदेश स्पेशल परीक्षा होती है, उसमें उत्तर, उत्तर प्रदेश के इतिहास से, हिस्ट्री से कम से कम एक से दो से लेकर के पांच क्वेश्चन निश्चित आती जाते हैं। दो क्वेश्चन भी हो सकते हैं, तीन क्वेश्चन भी हो सकते हैं, पांच क्वेश्चन भी हो सकते हैं। अतः एक क्वेश्चन के पीछे आप अच्छी तरह जानते हैं, वर्तमान समय में, वर्तमान युग में कहें मित्र, तो हजारों विद्यार्थी एक क्वेश्चन के पीछे आगे पीछे हो जाते हैं। तो अतः आपका क्वेश्चन गलत ना हो, इसलिए इस सेशन को कंप्लीट देखिए और अच्छा लगे सेशन तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा। तो आइए मिलकर के अध्ययन करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पुरापाषाणकालीन, मैंने बताया ना बिल्कुल शुरू से लेकर चलूंगा। पुरापाषाणकालीन स्थल बेलन नदी घाटी का साक्ष्य उत्तर प्रदेश के किस जिले या किस जनपद से प्राप्त हुआ है? वाराणसी से, लखनऊ से, इलाहाबाद से या इटावा से? तो बता दीजिए कि जो बेलन घाटी है, कौन सा बच्चा? बेलन घाटी है, इसका साक्ष्य इलाहाबाद से प्राप्त हुआ है। कहां से प्राप्त हुआ है? इलाहाबाद से प्राप्त हुआ है। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे दिया हुआ है उत्तर प्रदेश से किस नवपाषाणकालिक पुरास्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? कहां से बच्चा? धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं। ध्यान रखिए, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा स्थान है जहां पर धान की खेती, जिसे आप चावल खाते हैं ना, उसकी खेती के साक्ष्य मिले हैं? तो मतलब ये कोल्डी हवा से प्राप्त हुआ है। कहां से मित्र? कोल्डी हवा से प्राप्त हुआ। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर। कहां से बच्चा? डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। कोल्डी हवा से आपके धान के साक्ष्य मिले हैं। और बेलन घाटी मित्र कहां पर है? ये इलाहाबाद में है। कहां पर है? इलाहाबाद में। और यहां से बुसी के साक्ष्य मिले। किसके? बुसी के साक्ष्य मिले हैं। लेकिन धान के साक्ष्य कहां से मिले? कोल्डी हवा से मिले बच्चा। कहां से? कोल्डी हवा से मिले हैं। आगे देखिए, मध्य पाषाणकालीन स्थल, जो मध्य पाषाणकालीन समय था उसमें सराय नाहर उत्तर प्रदेश के किस जनपद में था? जो सराय नाहर स्थल है मित्र, इंपोर्टेंट है, पूछा गया है किस वर्तमान जनपद में है, यह पूछा है किस वर्तमान जनपद में है।
ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है मित्र। मैंने इसमें लगभग 100 क्वेश्चन लिए हैं और 100 क्वेश्चन में से आपके एग्जाम में मैं दावे के साथ कह सकता हूं, विश्वास करिए आप, आप आपको जितने भी क्वेश्चन इतिहास संबंधी होंगे उत्तर प्रदेश के, वो आप इसमें से, आप सेशन में से मिल जाएंगे। तो जो सराय नाहर है वो कहां से है? क्या इलाहाबाद से, एटा से, प्रतापपुर से, जौनपुर से? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो मित्र ये जो सराय नाहर है प्रतापगढ़ से है। उत्तर प्रदेश का प्रतापगढ़ का जिला आपने सुना होगा, उत्तर प्रदेश में जो प्रतापगढ़ जिला, जिला है वहां से सराय नाहर स्थल प्राप्त हुआ है। आगे देखिएगा, आगे दिया हुआ है लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई है? लोहे की खोज है वो उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ है? क्या वाराणसी में हुई है बच्चा, क्या लखनऊ में हुई है, मेरठ में हुई है, मुरादाबाद में? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो मित्र जो लोहे के साक्ष्य एविडेंस मिले हैं वो आपके वाराणसी से मिले। कहां से मिले बच्चा? वाराणसी से मिले। लोहे के एविडेंस कहां से मिले हैं? वाराणसी से मिले। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चावल के साक्ष्य कहां से मिले? तो कोल्डी हवा से। अगर पूछा जाए कि चावल के साक्ष्य किसके बच्चा, चावल के एविडेंस कहां से मिले हैं, तो कोल्डी हवा, कौन सा? कोल्डी हवा से मिले हैं। बेलन घाटी कहां पर है? तो बताइए बेलन घाटी कहां पर है? इलाहाबाद में। कहां पर है? इलाहाबाद में। सराय नाहर कहां पर है? जस्ट मैंने बताया आपको सराय नाहर कहां पर है, तो बताइए प्रतापगढ़ में। कहां पर? प्रतापगढ़ में है। ये बातें आपको बिल्कुल क्लियर हो रही है बच्चों। लोहे के साथ ध्यान रखिए कहां से मिले हैं, तो बता दीजिए वाराणसी से। आगे दिया हुआ है पांचवा क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस पुरापाषाणिक स्थल से अस्थि निर्मित मातृदेवी की मूर्ति मिली है? मातृ देवी की, किसकी बच्चा? मातृ देवी की। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मातृ देवी की मूर्ति मिली है। क्या सराय नाहर से मिली है, कोल्डी हवा से मिली है, लोहदा नाला क्षेत्र से मिली है, चकिया से मिली है? डी। पांचवा क्वेश्चन का आप आंसर बताइए, इसका क्या हो सकता है? तो मित्र ये लोहदा नाला से, कहां से बच्चा? लोहदा नाला से प्राप्त हुई है। कहां से प्राप्त हुई है? लोहदा नाला से क्या प्राप्त हुई है? तो बता दीजिए मातृ देवी की मूर्ति। किसकी बच्चा? मातृ देवी की मूर्ति कहां से प्राप्त हुई है? तो बता दीजिए लोहदा नाला से। और कोल्डी हवा से चावल के साक्ष्य मिले। सराय नहर कहां पर? प्रतापगढ़ में है। लोह, लोहदा नाला से मातृ देवी की स्मृति मिली है बच्चा। ठीक है, आगे देखिए, आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, बेलन नदी घाटी की खुदाई किसके निर्देशन में कराई गई थी? ये नहीं, ये पूछा किसके निर्देशन में कराई गई थी, ये नहीं पूछा किसने कराई थी। निर्देशक का नाम पूछा बच्चा, किसका? निर्देशक का नाम पूछा है। बेलन, जो बेलन नदी घाटी है जो कहां पर है बच्चा? इलाहाबाद में है। कहां पर है? सबसे पहली बात ये इलाहाबाद में है, आपको रटा दूंगा कहां पर है, इलाहाबाद में है। इसका खुदाई कराई गई थी, वो किसके निर्देशन में कराई गई है? ऑप्शन आपके सामने, S R Rao, Yajnadatta Sharma, M G Majumdar और professor G R Sharma. G R Sharma. तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? छठवां क्वेश्चन है।
तो मित्र इसकी जो खुदाई हुई है वो प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देशन में हुई। किसकी बच्चा? प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देशन में हुई है। किसके में? प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देशन में हुई है। किसकी? बेलन नदी की घाटी की जो खुदाई कराई गई थी। <coughs> आगे दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा नवपाषाणकालीन स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? पूछा गया है कि ऐसा कौन सा स्थल है जो नवपाषाणकालीन है और उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में स्थित है। क्या चिरांद है, कोल्डी हवा है, बुर्जा होम है या पिकली हल है? और क्या पिकली हल है? चारों ऑप्शन बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन। तो मित्र इसका राइट आंसर क्या है? कोल्डी हवा है, कोल्डी हवा है। आप मत परेशान होइए, आप ये सोचेंगे कोल्डी हवा किस जनपद में, वो भी आपको इसी में मिल जाएगा, चिंता न करें। जो नवपाषाण स्थल है वो उत्तर प्रदेश के कोल्डी हवा है। कौन सा बच्चा? कोल्डी हवा है। इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे दिया हुआ है राज्य के किस जिले में पुरापाषाण साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? ऐसा कौन सा जिला है जहां से पुरापाषाणिक, कौन से बच्चा? पुरापाषाणिक साक्ष्य एविडेंस प्राप्त हुए हैं। क्या इलाहाबाद है, सोनभद्र है, चंदौली है या उपरोक्त सभी है? तो इस क्वेश्चन का बच्चा राइट आंसर बताइए क्या है, तो बता सकते हैं डी सही है बच्चा। कौन सा? डी सही है, इसका डी सही है। आगे देखिए, आगे देखिए हुआ सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्तर आलमगीरपुर, आलमगीरपुर किस जिले में है या किस जनपद में है बच्चा? क्या इटावा में है, क्या इटावा में है, अलीगढ़ में, मेरठ में या बरेली में? बरेली में जो सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पूर्वी स्थल था वो कहां पर है? तो बता सकते हैं यह मेरठ जिले में। कहां से बच्चा? मेरठ जिले में। अच्छा, छोटी सी एक बात बताना चाहता हूं, कभी-कभी पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण आ जाता है बच्चा, तो उसका भी आप ध्यान रखिए। ये उत्तर दिशा है, ये पूर्व दिशा है, ये दक्षिण दिशा है और ये पश्चिम दिशा है। अगर सिंधु घाटी सभ्यता का, किसका बच्चा? सिंधु घाटी सभ्यता का पूछा जाए, पूर्वी स्थल पूछा जाए, कौन सा पूर्वी स्थल, तो बता दीजिए पूर्वी स्थल कौन सा है? आलमगीरपुर, आलमगीरपुर। और ये कहां बच्चा? मेरठ में है। कहां पर है? मेरठ में। अगर पश्चिमी स्थल पूछा जाए सिंधु घाटी सभ्यता का, अगर सिंधु घाटी सभ्यता का पश्चिमी स्थल पूछा जाता है तो बताइए सुतकांगेडोर। कौन सा बच्चा? सुतकांगेडोर। और ये पड़ता है बलूचिस्तान में। कहां बच्चा? बलूचिस्तान। बलूचिस्तान कहां पड़ता है? पाकिस्तान में। कहां पर बच्चा? पाकिस्तान में। अगर यह पूछा जाए कि सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा था, तो दक्षिणी स्थल बताइए दैमाबाद, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा था? दैमाबाद था। और ये प्रवरा नदी, प्रवरा नदी सुनिए आपने, प्रवरा नदी, अरे प्रवरा नदी किसकी सहायक नदी है? गोदावरी की सहायक नदी है बच्चा। किसकी? गोदावरी की सहायक नदी है प्रवरा नदी, उसके तट पर है और महाराष्ट्र में। कहां पर बच्चा? महाराष्ट्र में। ये दक्षिणी स्थल है। और उत्तरी स्थल की बात की जाए सिंधु घाटी सभ्यता के तो बता दिए बुर्जाहोम, बुर्जाहोम। और ये कहां पड़ता है? जे एंड के, जम्मू कश्मीर में। तो मैंने सिंधु घाटी सभ्यता के जो चारों स्थल थे बता दिए, पूर्वी स्थल आलमगीरपुर मेरठ, पश्चिमी स्थल था वो सुतकेंगडोर है, बलूचिस्तान है पाकिस्तान में, दक्षिणी स्थल है दैमाबाद है, प्रवरा नदी के तट पर है और महाराष्ट्र में है, और बुर्जाहोम है यह जम्मू कश्मीर में रावी नदी पर बच्चा, कहां पर? रावी नदी, रावी नदी के तट पर। ये चारों फैक्ट आपके क्लियर हो चुके हैं, चारों फैक्ट आपके क्लियर हो चुके हैं। अच्छा, एक बात पूछी जाती है, सिंधु घाटी सभ्यता का जो आकार है बच्चा वो त्रिभुजाकार है। कैसा बच्चा? त्रिभुजाकार है पूछा जाता है तो बता दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, अलग से क्वेश्चन है ये। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणकालीन सभ्यता का साक्ष्य किस स्थान से मिला? ग्यारहवां क्वेश्चन बताइए, ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या है? ताम्रपाषाण सभ्यता का एविडेंस कहां से प्राप्त हुआ है? क्या सहारनपुर से प्राप्त हुआ है, क्या लखनऊ से, या श्रावस्ती से, या कौशाम्बी से? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। ग्यारहवां क्वेश्चन है बच्चा, ग्यारहवां क्वेश्चन है बच्चा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सहारनपुर। अब तुम अपने आप को आंक सकते हैं कि आपकी तैयारी किस स्तर पर पहुंच चुकी है। आप बच्चों इस तरीके से माप सकते हैं कि आप अपनी तैयारी का स्तर जो लेवल है वो कहां तक पहुंच चुका है। एक बात आपसे कहूंगा, मैं डरा नहीं रहा हूं, केवल बता रहा हूं, इस समय लगभग 48 लाख, 48 लाख विद्यार्थी परीक्षा बैठेंगे, 60,000 सीटें हैं। अब अपने आप को आंक लीजिए आपको कितनी मेहनत करनी है। आपको एक बात जरूर कहूंगा कि आप उस भेड़ चाल में मत चलिए जो अन्य लोग चल रहे हैं, आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, तब आपका सिलेक्शन हो पाएगा, तब आपका सिलेक्शन हो पाएगा। यह बात सही है। आप एक, एक चीज पर निर्भर होकर के सोचें कि हाँ हमारा सिलेक्शन ये सब कुछ करा देगा, तो ऐसा नहीं है। आपको कुछ न कुछ एविडेंस तो लेना पड़ेगा, क्योंकि आपके साथ साथ जिस रास्ते पे आज चल रहे हैं उस रास्ते पर देखा जाए तो आज वर्तमान समय में कम से कम, कम से कम चालीस, पैंतीस से चालीस लाख विद्यार्थी चल रहा है। जो आप पढ़ रहे हैं वो भी पढ़ रहा है, लेकिन आपको थोड़ा अलग पढ़ेंगे तब सिलेक्शन होगा। तो उत्तर प्रदेश का ताम्रपाषाण सभ्यता, सभ्यता का जो एविडेंस है वो सहारनपुर से बच्चा प्राप्त हुआ है। कहां से बच्चा? सहारनपुर से प्राप्त हुआ है। और सहारनपुर उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है। अगर पूछा जाए उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है, उत्तर प्रदेश का, बोलिए मेरे साथ, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? यूपी का सबसे के जिले, जिले में देखा जाए सबसे उत्तरी कौन सा बच्चा? तो सहारनपुर है, जो आपके सामने लिखा हुआ है। और दक्षिणी पूछा जाए तो सोनभद्र है। कौन सा है? सोनभद्र है। पूर्वी पूछा जाए बलिया है, और पश्चिमी पूछा जाए तो शामली है। कौन सा बच्चा? शामली है। बताओ किसकी समझ में नहीं आ रहा है? उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? बलिया। उत्तरी कौन सा है? दक्षिण सहारनपुर। शामली पश्चिमी है और सोनभद्र दक्षिणी है। क्वेश्चन आपका दिया हुआ है ताम्रपाषाण सभ्यता का एविडेंस है बच्चा कहां से मिला है? तो बता दिए सहारनपुर से। कहां से बच्चा? सहारनपुर से प्राप्त हुआ है। आगे देखिए, कौन सा महाजनपद उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं था? कौन सा जो महाजनपद था, जो सोलह महाजनपद थे, पहले देख लीजिए, थोड़ा जांच जान लीजिए, जो सोलह महाजनपद थे, क्या थे बच्चा? सोलह महाजनपद थे। उनमें आपके एक बात बता दें, यहां पर कई फैक्ट इंपोर्टेंट है बच्चा, कई फैक्ट इंपोर्टेंट हैं, और आप मेरे साथ नोट करते जाएं। कसम से मैं रियल बता रहा हूं, आज आपको उत्तर प्रदेश से संबंधित जितनी परेशानियां वो सारी प्रश्न संबंधी वो सभी सॉल्व हो जाएंगी। सोलह महाजनपद जो थे, इनका मित्र वो जो वर्णन है, वर्णन की बात की जाए तो वर्णन मित्र बौद्ध ग्रंथ है एक। कौन सा बौद्ध ग्रंथ है? उसका नाम है अंगुत्तर निकाय। क्या बच्चा? अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का वर्णन किया गया है। एक जैन ग्रंथ है जिसे कहते हैं भगवती सूत्र। क्या बच्चा? भगवती सूत्र। भगवती सूत्र में इसका वर्णन किया गया है। अच्छा, दूसरी बात, सोलह महाजनपद थे, इनमें से आठ जनपद, कितने बच्चा? आठ महाजनपद आपके यूपी में थे। कितने? आठ महाजनपद किसमें थे? यूपी में थे। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो पूछी जा सकती हैं, और आप चाहो तो मेरे साथ इस, इस पीछे इसलिए हट जाता हूं कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकें। तो क्वेश्चन नंबर बारह में था, बारहवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो अंग है बच्चा। क्या है? अंग है। ऐसा कौन सा जनपद था जो उत्तर प्रदेश में, में स्थित नहीं था? तो अंग था। देखो सूरसेन, जिसे वर्तमान समय में मथुरा कहते हैं, क्या कहते हैं? मथुरा। ठीक है। कौशल, इसकी राजधानी श्रावस्ती थी। क्या थी? श्रावस्ती थी। काशी जिसे वाराणसी कहते हैं। तो मित्र अंग था, अंग नहीं था बच्चा, ये अंग इसमें उत्तर प्रदेश में शामिल नहीं था। ये सारी बातें आपकी समझ में आ चुकी हैं। आगे देखिए, चेदी महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित था? बताइए। आठ महाजनपद थे उत्तर प्रदेश में, सोलह महाजनपदों में से, सोलह महाजनपदों में से जिनका वर्णन भगवती सूत्र और अंगुत्तर निकाय मिलता है, इनमें से आठ यूपी में थे। कितने? आठ आपके किसमें थे? यूपी में थे। जिसमें एक चेदी था बच्चा, कौन सा? चेदी। चेदी उत्तर प्रदेश के किस जिले में? बताइए राइट आंसर क्या क्या है? तेरहवां क्वेश्चन। तो मित्र ये बांदा जिले में है। किस जिले में? बांदा। सुना होगा बांदा हमीरपुर आपने। तो चेदी जिला था, वो चेदी महाजनपद था बच्चा, ये कहां पर था? बांदा डिस्ट्रिक्ट में था। किसमें? बांदा डिस्ट्रिक्ट में। आगे देखिए, मल्ल महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जनपद में था? बहुत इंपॉर्टेंट, मतलब देखो चेदी पूछा जाता है, कौन सा? चेदी।
चेदी किसमें था? बांदा में था। लेकिन पूछा मल्ल कहां पर? मल्ल, मल्ल कहां पर थे? तो बता दीजिए गोरखपुर, बलिया, कुशीनगर और फैजाबाद। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो मल्ल, जो मल्ल महाजनपद था वो कुशीनगर में था। कहां पर बच्चा? कुशीनगर, वर्तमान जो जिला उत्तर प्रदेश का कुशीनगर है उसमें मल्ल महाजनपद स्थित था। एक बात और अलग से बताएं आपको, आप ध्यान रखिए क्या, अरे ये बात कौन सी बात कि महात्मा बुद्ध की मृत्यु, महात्मा बुद्ध की मृत्यु, मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी में, चार सौ तिरासी बीसी में। और मृत्यु को क्या कहा जाता है? तो महापरिनिर्वाण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण कहा जाता है बच्चा। वो मृत्यु महात्मा बुद्ध कहां पर हुई थी? कुशीनगर में हुई थी बच्चों। कहां पर हुई थी? कुशीनगर में हुई थी, जो उस समय मल्लों की राजधानी थी। क्या थी बच्चा? मल्लों की राजधानी थी। ये फैक्ट पूछा है तो बता देना, महात्मा बुद्ध की मृत्यु का क्या कहा जाता है? महापरिनिर्वाण। कब हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी में। कहां पर हुई थी? तो उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। कहां पर बच्चा? कुशीनगर में। तब उसे क्या कहते थे, थे तात्कालिक समय में क्या कहते थे? मल्ल। मल्लों की क्या थी? राजधानी थी बच्चा। क्या थी? राजधानी थी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला देखिए, सोलह महाजनपद में से कितने महाजनपद उत्तर प्रदेश के में भूभाग में स्थित हैं? जस्ट मैंने आपको बताया कि सोलह महाजनपद थे, उसमें से आठ महाजनपद कितने बच्चा? आठ महाजनपद किसमें है? उत्तर प्रदेश में है। आगे देखिएगा, कपिलवस्तु वर्तमान उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट बच्चा, बताइए। कपिलवस्तु है उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कपिलवस्तु के लुम्बकी नामक वन में, सुना होगा, कपिलवस्तु के लुम्बकी, लुम्बनी, लुम्बकी नहीं लुम्बनी नामक वन, वन थे या वनों का, वो आमों का बगीचा था जहां पर महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। क्या हुआ था? जन्म हुआ था। ये कपिलवस्तु वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? किस जिले में है ये पूछा। बताइए, ऑप्शन आपके सामने, गोंडा, गोरखपुर, गौतम बुद्ध और सिद्धार्थनगर। बताइए मित्र मेरे, सोलहवां क्वेश्चन है। तो मित्र वर्तमान समय में यह सिद्धार्थनगर में, कहा बच्चा? सिद्धार्थनगर। जब तो इसका नाम सिद्धार्थनगर रखा गया, क्योंकि महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बता दीजिए सिद्धार्थ। अगर पूछा जाता है महात्मा बुद्ध के, के बचपन का नाम क्या था, तो बता दीजिए सिद्धार्थ था। और सिद्धार्थ नगर उत्तर प्रदेश का एक जिला है जहां पर महात्मा बुद्ध का क्या हुआ था? जन्म हुआ था। क्या हुआ था बच्चा? जन्म हुआ था।
महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था पांच सौ तिरसठ बीसी में, पांच सौ तिरसठ बीसी में, बीसी मतलब ईसा पूर्व में। ये बातें आपकी समझ में आ रही होंगी मित्र। आप अपनी तैयारी को आकलन कर सकते हैं, आप अपनी तैयारी को बारीकी से आकलन कर सकते हैं। खुद देख लीजिए आप किस स्टेज पर खड़े हुए हो, मुझे नहीं मालूम मित्र, लेकिन मेरा जो ड्यूटी है वो करने का वो कर रहा हूं। ऋषिपत्तनम या मृगदाव का आधुनिक नाम क्या है? जो ऋषिपत्तनम है मित्र, जो महात्मा बुद्ध के समय था ऋषिपत्तनम, ऋषिपत्तनम या मृगदाव का आधुनिक नाम क्या है? क्या वाराणसी है, सहजनवा है, कुशीनगर या सारनाथ है? बताइए बच्चा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? सत्रहवां क्वेश्चन है। तो मित्र जो ऋषिपत्तनम है इसका आधुनिक नाम क्या है? सारनाथ है। क्या बच्चा? सारनाथ है। क्या नाम है? सारनाथ है ऋषिपत्तनम या मृगदाव, इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, सारनाथ है। और ये सारनाथ उत्तर प्रदेश के किस जिले में, यह पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में, यूपी के किस जिले में है। तो आज के बाद आप चिल्ला करके जोर जोर से बता दीजिए कि यह वाराणसी जिले में, किस मतलब वाराणसी, जिसे काशी भी कहा जाता था उस समय। ठीक बच्चा, आगे चलें। आगे दिया हुआ है बौद्ध धर्म का पालन किस राज्य को, राज्य को कहा जाता है? बौद्ध धर्म का पालन करता किस राज्य को कहा जाता है? तो अपने प्यारे उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। दुनिया में आज सबसे ज्यादा जो धर्म प्रचलित है वो बौद्ध धर्म कहा जाता है, और यह इसका पालन, पालन किस राज्य को कहा जाता है? तो उत्तर प्रदेश को कहा जाता है बच्चा। किसको? <coughs> उत्तर प्रदेश को कहा जाता है। अठारहवां क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, महावीर स्वामी के समय जैन धर्म का प्रमुख कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सर कौन सा है? तो मित्र इसका जो राइट आंसर है वो मथुरा से ही है। कौन सा बच्चा? मथुरा। महावीर स्वामी के समय जैन धर्म का प्रमुख केंद्र क्या था? तो मथुरा था बच्चा। क्या था? मथुरा था। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, बुद्ध, बुद्ध काल में उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य गणराज्य थे? बुद्ध काल जो बुद्ध जिस समय भगवान बुद्ध थे उस समय, बीसवां क्वेश्चन है, उस समय उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य गण गणराज्य थे? इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो इसका बच्चा राइट आंसर क्या है? सात थे। कितने बच्चे? सात थे। इसका बी बिल्कुल राइट आंसर है। कितने थे बच्चा? सात थे। आगे देखिए इक्कीसवां क्वेश्चन, उत्तर वैदिक कालीन किस मृदभांड के साक्ष्य संपूर्ण उत्तर प्रदेश से प्राप्त हुए? किस प्रकार के थे? क्या लाल मृदभांड थे, काले मृदभांड थे, चित्र भूसर मृदभांड थे या उपयुक्त सभी थे? तो इसका राइट आंसर क्या है बच्चा? तो बता सकते हैं लाल मृदभांड थे। कौन सा बच्चा? लाल मृदभांड थे। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर है बच्चा, लाल मृदभांड थे। अगला क्वेश्चन, दिया हुआ है पांचाल महाजनपद की राजधानी काम्पिल्य का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? किस जिले से है? फिर सुनिए, जो पांचाल महाजनपद था बच्चा, जो सोलह महाजनपदों में से, उसकी राजधानी कौन सी थी? काम्पिल्य। अगर पूछा जाए पांचाल की राजधानी कौन सी थी? काम्पिल्य। जो आधुनिक किस जनपद में है? तो फर्रुखाबाद में था बच्चा। कौन सा? फर्रुखाबाद में था। बी बिल्कुल सही आंसर है, बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा है टोपेरा, जहां से अशोक के अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं, वह उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? किस जनपद में है? जो टोपेरा है बच्चा, टोपेरा जिसका संबंध किससे है? अशोक के अभिलेखों से है। यह उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो सहारनपुर में बच्चा। कहां पर? सहारनपुर में। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। सहारनपुर वही जिला है जो उत्तर प्रदेश का प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है, जहां पर टोपरा जो अशोक के अभिलेख है उसके एविडेंस प्राप्त होते हैं। अगला है चौबीसवां क्वेश्चन, भारत सरकार का राजकीय चिन्ह कहां से लिया गया है? भारत सरकार का राजकीय चिन्ह है बच्चा, वो कहां से लिया गया है? तो सारनाथ से लिया गया है। कहां से बच्चा? सारनाथ से लिया गया। और इसका जो निर्माण है बच्चों, अशोक ने कराया था। किसने बच्चा? अशोक ने कराया था। अशोक मौर्य वंश का शासक था, इसने कराया था। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश के किस जनपद को भारतीय मूर्तिकला की जन्मस्थली कहा जाता है? उत्तर प्रदेश का ऐसा कौन सा जिला है जिसे भारतीय मूर्तिकला की जन्मस्थली कहा जाता है? मथुरा, आगरा, मिर्जापुर और रेणुकूट। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो बच्चा इसका जो राइट आंसर है वो पहला सही है, मथुरा। कौन सा बच्चा? मथुरा। मथुरा को उत्तर प्रदेश की भारतीय मूर्त भूमि की जन्मस्थली कहा जाता है। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर है। चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, मैं थोड़ा साइड से हट जाया करूंगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि अयोध्या का शिलालेख किस वंश के शासक ने लिखवाया था? जो अस, जो अयोध्या है, इस क्वेश्चन को आप याद रख लीजिए बच्चा, मेरी तरफ से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप खुद आकलन कर सकते हैं क्वेश्चन अपने आप में कितना इंपॉर्टेंट है। पूछा गया अयोध्या का शिलालेख किस वंश के शासक ने लिखवाया था? तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। ऑप्शन आपके सामने हर्यक वंश, मौर्य वंश, शुंग वंश और कण्व वंश। तो बच्चों ये शुंग वंश का शासक, शुंग वंश ने का शासक था, उसने कराया था। आगे देखिए, भगवान बुद्ध की मृत्यु उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई थी? तो मैंने आपको जस्ट बता चुका हूं कि इसका दूसरा सही है, कुशीनगर में हुई थी। किसमें बच्चा? कुशीनगर में हुई थी। अगला देखिए, आगे देखिए, कुषाण वंश के शासक की दूसरी राजधानी क्या थी? कुषाण वंश के मित्र जो शासक थे उनकी दूसरी राजधानी क्या थी? क्या आगरा थी या काशी थी, लखनऊ थी, मथुरा थी? बताइए। तो बच्चों कुषाण वंश की जो दूसरी राजधानी थी वो काशी थी। कौन सी थी? काशी थी। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, अट्ठाईसवां क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो बता सकते हैं काशी थी। आगे देखिए, समुद्रगुप्त के सामरिक विषयों विजयों का वर्णन करने वाला प्रशस्ति काव्य कहां अवस्थित है? जो समुद्रगुप्त था बच्चों, जो गुप्त वंश का शासक था, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। किस, ये कहा किसने था? तो स्मिथ ने कहा था। किसने बच्चा? स्मिथ ने, स्मिथ ने कहा था। पूछा गया है सामरिक विजयों, जो उसकी विजय थी, उस जो उसने की थी, उनका जो प्रशस्ति काव्य है वो कहां पर स्थित है? काशी में है, प्रयागराज में है, अवध में है या आगरा में? बताइए। उनतीस, उनतीसवें का तो बताइए प्रयागराज में। किस बच्चा? प्रयागराज में सही है, इसका बी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिएगा, स्कंदगुप्त ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भीतरी अभिलेख लिखवाया था? बहुत इंपॉर्टेंट। पहले तो नंबर भीतरी अभिलेख किस गुप्त वंश के शासक ने लिखाया था? तो बता सकते हैं स्कंदगुप्त ने। और भीतरी जनपद अभिलेख लिखवाया गया था वो किस जनपद में है? तो बताइए काशी में, गोरखपुर में, गाजियाबाद में, बलिया में। तो मित्र ये गाजीपुर में है। कहां पर बच्चा? गाजीपुर इसका बिल्कुल सही आंसर है। जहां का आपने फिल्मी अभिनेता एक देखा होगा, भोजपुरी फिल्मों के निरहुआ, वो गाजीपुर के ही है, दिनेश लाल यादव। आगे देखिए, धर्मराज का स्तूप कहां स्थित है? जो धर्मराज का स्तूप है बच्चा वो कहां पर स्थित है? इंपॉर्टेंट फैक्ट, फैक्ट है, किस जनपद में स्थित है धर्मराज का? सहारनपुर में, सारनाथ में, प्रयागराज में या अवध में या सांची में? बताइए इसका क्वेश्चन, क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो बच्चा ये कहां पर है धर्मराज का? तो अवध में बच्चा। कहां पर? सॉरी सारनाथ में। कहां पर? सारनाथ। और सारनाथ कहां पड़ता है? वाराणसी में। कहां बच्चा? वाराणसी में। <coughs> आगे देखिए, आगे दिया हुआ है सिराज ए हिंद किस नगर को कहा जाता है? सिराज ए हिंद किस नगर को कहा जाता है? तो बच्चा ये जौनपुर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? जौनपुर को कहा जाता है सिराज ए हिंद। किस क्या कहा जाता है? जौन, जौनपुर को कहा जाता है सिराज ए हिंद। और जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो बता सकते हैं फिरोज तुगलक ने। बच्चा किसने? फिरोज तुगलक ने। तुगलक ने क्या की थी? जौनपुर नगर की स्थापना की थी, जिसे भारत का सिराज ए हिंद कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखिए मित्र, बस बने रहिए सेशन में, बने रहिए जब तक आप अपने आप को आकलन नहीं कर लें तब तक बने रहिए। और मैं रियल बता रहा हूं, आपको इस सेशन से कम से कम दो से लेकर के पांच क्वेश्चन मिलने वाले हैं। हाँ, आपको अन्य जगह भटकने की जरूरत नहीं है। हाँ, एडवांस पढ़ोगे तभी सिलेक्शन होगा, फिर भी कहूंगा तुमसे मैं। तो देखिए, आगरा नगर की स्थापना किसने की थी? तो सभी जानते हैं आगरा नगर की स्थापना बच्चा वो सिकंदर लोदी ने की थी। किसने बच्चा? सिकंदर लोदी ने की थी। इसका डी बिल्कुल सही आंसर है। किसने की थी? सिकंदर लोदी ने की थी आगरा नगर की स्थापना। जैसे जौनपुर की नगर की स्थापना किसने की थी? तो बता सकते हैं फिरोज शाह तुगलक ने। आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी ने की थी। कब की थी? तो 1504 ईस्वी में की थी। कब बच्चा? 1504 ईस्वी में की थी। आगे देखिएगा, अटाला मस्जिद कहां अवस्थित है? जो अटाला मस्जिद है वो उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? क्या दिल्ली में, आगरा में, हैदराबाद में, जौनपुर में? तो बच्चा ये जौनपुर में है। कहां पर है? जौनपुर में। अटाला मस्जिद कहां पर है? जौनपुर में है। आगे देखिए, बदायूं का जामा मस्जिद किसने बनवाया था? बदायूं है, उसकी जामा मस्जिद है, उसका निर्माण किसने कराया? सैंतीसवां क्वेश्चन है, सैंतीसवां बच्चा क्वेश्चन है कि बदायूं का जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? बाबर ने कराया था, इल्तुतमिश ने कराया था, अकबर ने कराया था, शाहजहां ने कराया। बताइए इसका क्वेश्चन राइट, राइट आंसर क्या है? तो बच्चा इसका निर्माण किसने कराया था? इल्तुतमिश ने कराया था। किसने कराया था? इल्तुतमिश ने कराया था। इल्तुतमिश गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक था। गुलाम वंश का अगर पूछा जाता है गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? वास्तविक संस्थापक कौन था? तो बता सकते हैं इल्तुतमिश था। और इसी की पुत्री थी जिसका नाम क्या था? रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान, जो गुलाम वंश की पहली महिला शासिका थी। आगे देखिएगा, आगे दिया हुआ सरकी साम्राज्य की स्थापना कहां पर की गई थी? जो सरकी साम्राज्य था बच्चा, इसकी स्थापना कहां पर की गई थी? तो सरकी साम्राज्य की बच्चा जो स्थापना है बच्चा, वो जौनपुर में की गई थी। कहां पर? जौनपुर, जिसे भारत का सिराज हिंद कहा जाता है। फिरोज शाह तुगलक द्वारा इसे बसाया गया था। आगे दिया हुआ है जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? जो फिरोज शाह तुगलक ने की थी, जस्ट मैंने आपको बताया अभी। आगे देखिए, आगरा के किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जो आगरा का किला आपने देखा होगा, जो यमुना नदी के दाएं तट पर स्थित है। जो आगरा का बच्चा किला है, कौन सा? आगरा का किला जिसे अकबर ने बनवाया था। किसने? अकबर ने बनवाया था। और ये यमुना नदी के तट पर है। किस पर बच्चा? यमुना नदी के, नदी के दाएं तट पर। किस पर? दाएं तट पर है। इसका निर्माण किसने कराया था? तो बताइए, हुमायूं ने करवाया था, अकबर ने कराया था, जहांगीर ने कराया था, शाहजहां ने कराया था। मोती मस्जिद का पूछा है किसका बच्चा? मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? बताइए चालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो इसका निर्माण बच्चा शाहजहां ने कराया था। अकबर मत मार दीजिए, अकबर ने तो उसका निर्माण, किले का निर्माण कराया है, लेकिन उसमें जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण किसने कराया बच्चा? तो शाहजहां ने कराया है। किसने? शाहजहां ने कराया। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे चलें, किस सल्तनत कालीन सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा स्थानांतरित की थी? तो वही है जिसने इसकी स्थापना की थी। इसका नाम क्या है बच्चा? सिकंदर लोदी। क्या नाम है? सिकंदर लोदी। इकतालीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या है? सी सही है। अयोध्या के बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? बहुत इंपॉर्टेंट बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में छपेगा, आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो। अयोध्या में जो बाबरी मस्जिद थी बच्चा, इसका निर्माण किसने कराया था? तो मीर बकी ने कराया था। किसने कराया था? मीर बकी ने कराया था। और ये बाबर का, किसका? बाबर का सेनापति था। क्या था? सेनापति था। बाबर का क्या था बच्चा? सेनापति था मीर बकी। इसने अयोध्या में बाबरी मस्जिद का निर्माण कराया था। आगे देखिएगा, एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? जो एतमादुद्दौला का नाम सुना होगा आपने, एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? तो सभी लोग जानते हैं आगरा में स्थित है। कहाँ स्थित है? आगरा में स्थित है और यमुना नदी के बाएं तट पर है। किस बच्चा? यमुना नदी के नदी के बाएं तट पर, बाएं तट पर स्थित है एतमादुद्दौला का मकबरा। इसका निर्माण किसने कराया था? तो बता देना कि इसका निर्माण नूरजहां ने। किसने? नूरजहां ने, जो जहांगीर की पत्नी थी, उसने अपने पिता की याद में, अपने पप्पा की याद में निर्माण कराया था। किसका? एतमादुद्दौला का। क्योंकि नूरजहां, नूरजहां के पप्पा का नाम क्या था? तो एतमादुद्दौला उनके पप्पा का नाम था। उनकी याद में नूरजहां ने, जो शाहजहां, जो जहांगीर की पत्नी थी, बेगम थी, उसने अपने पप्पा की याद में इसका निर्माण कराया था। और यह एतमादुद्दौला मुगल काल की सफेद संगमरमर से बनी सबसे पहली इमारत भी है, सबसे पहली इमारत भी है। चवालीसवां क्वेश्चन है, आगरा में जहांगीर महल का निर्माण किसने कराया था? आगरा में जो जहांगीरी महल है बच्चा, उसका निर्माण करा किसने कराया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने, औरंगजेब ने। बताइए। तो इस क्वेश्चन का निर्माण मित्र क्या है? अकबर ने कराया था। ये सही है बच्चा, किसका? ये सही है, जहांगीर महल का निर्माण कहां? अकबर ने कराया था। नेक्स्ट, बुलंद दरवाजा कहां स्थित है? तो बुलंद दरवाजा है मित्र, वह फतेहपुर सीकरी में स्थित है। कहां पर? फतेहपुर सीकरी में स्थित है। 176 फीट ऊंचा है। कितना? 176 फीट ऊंचा है। और अकबर ने इसका निर्माण कराया था। किसने? अकबर ने इसका निर्माण कराया था गुजरात विजय के दौरान। गुजरात विजय के दौरान कब बच्चा? तो बता दीजिए, गुजरात विजय के दौरान इसका निर्माण कराया था फतेहपुर सीकरी में। आगे देखिएगा, अकबर का मकबरा कहां स्थित है? तो अकबर का मकबरा कहां स्थित है बता सकते हैं आप लोग? क्या दिल्ली में है, लाहौर में है या सिकंदराबाद में है या इलाहाबाद में? तो अकबर का बच्चा मकबरा है वो सिकंदरा में स्थित है। ये सिकंदराबाद नहीं है बच्चों, ये सिकंदरा है। क्या है? सिकंदरा। और सिकंदरा कहां पर पड़ता है? तो ये आगरा में पड़ता है। कहां बच्चा? आगरा में पड़ता है। आगरा में पड़ता है सिकंदरा। वहीं पर आ, सिकंदरा है। सिकंदरा में अकबर का मकबरा है। किसका? अकबर का मकबरा है। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है। सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिएगा, आगे दिया वो आगरा के लाल किले का निर्माण किसने कराया? तो अकबर ने कराया था, जस्ट मैंने आपको बता दिया है। ए इसका सही आंसर है, ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। आगे दिया हुआ है ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? सभी लोग जानते हैं ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? तो शाहजहां ने कराया था। किसकी याद में कराया था? मुमताज की याद में कराया था। ताजमहल का मुख्य वास्तुकार कौन था? यह मित्र इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पूछा जाता है कि ताजमहल का मुख्य वास्तुकार कौन था, क्या हमीद अहमद था, उस्ताद ईसा था, उस्ताद अहमद लाहौरी था, या उपरोक्त सभी थे? बताइए। तो मित्र इसका जो राइट आंसर है, मुख्य वास्तुकार था वो उस्ताद अहमद लाहौरी था। कौन सा बच्चा? उस्ताद अहमद लाहौरी था। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है, याद रखिए उस्ताद अहमद लाहौरी था इसका राइट आंसर। आगे देखिएगा, बीरबल का जन्म कहां पर हुआ था? बीरबल है उनका जन्म कहां हुआ, कहां पर था? बीरबल अकबर के, अकबर के कौन थे? सलाहकार थे, आर्थिक सलाहकार थे। बीरबल अकबर के कौन थे बच्चा? आर्थिक सलाहकार थे। अकबर के आर्थिक सलाहकार थे और इनका जन्म कालपी में हुआ था। कहां पर? कालपी में हुआ था। ये इसका बिल्कुल राइट आंसर। पूछा जाए कि बीरबल का जन्म कहां पर हुआ था तो कालपी में हुआ था। हम लोगों ने लगभग 50 क्वेश्चन बच्चा क्लियर कर लिए हैं, आपको 50 क्वेश्चन और करने हैं। 100 क्वेश्चन का टारगेट रखा, 100 क्वेश्चन का मैंने टारगेट इसमें रखा है। और आप 100 क्वेश्चन करने के बाद मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसी सेशन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। आप खुद देखिए, आपने जहां पहले पढ़ा हो उसके बाद आज आप आकलन कर सकते हैं कि आपकी तैयारी कहां, किस बेस पर है। देखिएगा आगे दिया हुआ है कि किस मुगल बादशाह ने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरण की थी। इक्यावनवां क्वेश्चन, ऐसा कौन सा बादशाह था जिसने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली लेकर गया था? अकबर था, जहांगीर था, शाहजहां था या औरंगजेब था? इक्यावनवां क्वेश्चन। तो मतलब ये कारनामा जो किया था वो शाहजहां ने किया था। किसने किया था? शाहजहां ने किया था। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है। आगरा से दिल्ली राजधानी कौन लेकर गया था? तो बता सकते हैं शाहजहां जी लेकर गए थे। आगे देखिए, पंचमहल कहां अवस्थित है? पंचमहल है बच्चा वो कहां पर स्थित है? पंचमहल जो स्थित है बच्चा फतेहपुर सीकरी में। और फतेहपुर सीकरी कहां पड़ता है बच्चा? आगरा में, आगरा में पड़ता है। आगे देखिए, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहां स्थित है? शेख सलीम चिश्ती का जो बच्चा मकबरा है वो कहां पर स्थित है? क्या आगरा में है, अजमेर में है, फतेहपुर सीकरी में है या लखनऊ में? तो बता सकते हैं फतेहपुर सीकरी में। कहां बच्चा? फतेहपुर सीकरी में। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहां है? तो बता सकते हैं फतेहपुर सीकरी में। अच्छा, फतेहपुर सीकरी जो नगर है वो अकबर ने बसाया था बच्चा। आगे देखिए, मुगल राजकुमार खुसरो मकबरा, खुसरो का मकबरा कहां है, कहां पर स्थित है? जो मुगल एक राजकुमार था उस जिसका नाम था खुसरो, इसका मकबरा कहां पर स्थित था? तो बच्चों इसका मकबरा इलाहाबाद में स्थित था। कहां पर बच्चा? इलाहाबाद में स्थित था। इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है, डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तसल्ली से पढ़िए, शालीनता से पढ़ाइए, पढ़िए और बेहतरीन नोट्स बनाइए, खुद समझिए, अपनी तैयारी को अंजाम दीजिए। अगर आप इसमें से 50 में से अगर 80 क्वेश्चन सही कर लेते हैं तो आप, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप सिलेक्शन के बिल्कुल करीब होंगे। आपने जो सपना देखा, आपके परिवार ने जो सपना देखा आपको लेकर, उसको आप पूरा कर सकते हैं।
क्वेश्चन दिया हुआ है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कहां से हुआ था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो प्रारंभ बच्चा वो बैरकपुर से हुआ था, मेरठ से हुआ, दिल्ली से या कानपुर से? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो बच्चा मेरठ से हुआ था। कहां से? मेरठ से हुआ था। आपने एक मूवी देखी होगी मंगल पांडे, कौन सी? मंगल पांडे, पांडे मूवी देखी होगी, वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ही संबंधित है। किससे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से ही संबंधित है। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान किसे किसे कानपुर का पेशवा घोषित किया गया था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय किसे कानपुर, जो कानपुर नगर है, जो कानपुर जिला है बच्चा, इसे उसका पेशवा किसे नियुक्त किया गया था? क्या लक्ष्मीबाई को, लियाकत अली को, तात्या टोपे को या नाना साहब को? बताइए इसका क्वेश्चन आंसर, राइट आंसर क्या है। तो बच्चा इसका जो राइट आंसर है वो डी सही है, नाना साहिब को। किसको बच्चा? नाना साहिब को कानपुर का क्या घोषित किया गया था? पेशवा घोषित किया गया था। आगे देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान किसे अवध का नवाब घोषित किया गया था? किसे अवध का नवाब घोषित किया गया था? क्या लियाकत अली को घोषित किया गया था, बिरजिस कादिर को, या बहादुर शाह को, या खान अब्दुल गफ्फर खान को? बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, क्या है? तो विरजित, बिरजिस कादिर को बच्चों, किसको? बिरजिस कादिर को अवध का नवाब घोषित किया गया था अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय। किसको? बिरजिस कादिर को, जो बेगम, बेगम हजरत महल का ये बेटा था ये। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा से इलाहाबाद कब बनी? उत्तर प्रदेश की जो राजधानी है बच्चा वो आगरा से, पहले उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या हुआ करती थी? आगरा हुआ करती थी। इलाहाबाद कब बनी? अठारह सौ पचास में, अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ अट्ठावन में और अठारह सौ तिरसठ में। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो बच्चा अठारह सौ अट्ठावन बनी थी। कब? अठारह सौ अट्ठावन में। अठारह सौ अट्ठावन में जब राजधानी बनी तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। क्या बच्चा, कौन था बच्चा? लॉर्ड कैनिंग था। कौन था बच्चा? लॉर्ड कैनिंग था। और इन्हीं ने इलाहाबाद में महारानी, इंग्लैंड की जो महारानी थी, उनका घोषणा पत्र पढ़ा था। यह पूछा जाता है कि ब्रिटेन की जो महारानी थी उनका घोषणा पत्र कहां पढ़ा गया था? तो बता दीजिए इलाहाबाद में। किसने पढ़ा था? तो लॉर्ड कैनिंग ने पढ़ा था। उसी समय उत्तर प्रदेश की राजधानी आगरा से इलाहाबाद पहुंचाई गई थी। यह फैक्ट बच्चा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ में किसने किया था? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसमें लखनऊ में का नेतृत्व, लखनऊ में नेतृत्व किसने किया था? लियाकत अली ने किया था। किसने बच्चा? लियाकत अली ने किया था। किसने किया था? लका-, लियाकत अली ने किया था। आगे देखिए, अठारह सौ अट्ठावन की महारानी का घोषणा पत्र कहां पढ़ा गया था? तो मैंने जस्ट आपको बताया इलाहाबाद में पढ़ा गया था। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बरेली में किसने किया था? देखिए लियाकत अली ने कहां पर किया है? तो लखनऊ में किया है, लेकिन बरेली में किसने किया है? बरेली में किसने किया था? तो मोम बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? खान बहादुर ने। किसने बच्चा? खान बहादुर ने किया था। किसने? खान बहादुर ने किया था बरेली में। किसने? खान बहादुर ने किया था। आप नोट कर सकते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व कानपुर में किसने किया था? कानपुर में किसने किया था? तो सभी जानते हैं टाप, तात्या टोपे ने किया था। किसने बच्चा? तात्या टोपे ने किया था। इस क्वेश्चन का सी बिल्कुल राइट आंसर है, सी इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे दिया हुआ है अवध के किस नवाब ने सहायक संधि पर हस्ताक्षर किया था? अवध का ऐसा कौन सा नवाब था जिसने सहायक संधि, सहायक संधि का जनक किसे कहा जाता है? तो सहायक संधि का जो वैसे जनक कहा जाता है वो डुप्ले को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? डुप्ले को कहा जाता है। लेकिन अंग्रेजों ने इसमें सबसे पहले जो नाम आता है वारेन हास्टिंग का। किसका? वारेन हास्टिंग का नाम आता है। वारेन हास्टिंग का नाम आता है। किसका? वारेन हास्टिंग का नाम आता है। तो अवध के नवाब ने सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए थे, उसका नाम क्या था? सादत खां, वाजिद अली शाह, शुजाउद्दौला और सफदरजंग। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बच्चा क्या है? शहादत खां। क्या नाम था? शहादत खां ने का, सादत खां जो अवध का नवाब था उसने सहायक संधि पर सबसे पहले हस्ताक्षर किए थे। आगे देखिए, अवध का अंतिम नवाब कौन था? अवध का अंतिम नवाब कौन था? तो अवध का बच्चा अंतिम नवाब था वो वाजिद अली शाह। क्या नाम था? वाजिद अली शाह था। क्या था? वाजिद अली शाह था अवध का अंतिम नवाब। आगे देखिए, बक्सर के युद्ध में अवध के किस नवाब ने भाग लिया था? बक्सर का युद्ध हुआ था उसमें अवध का कौन सा नवाब नवाब था उसने भाग लिया था? तो शुजाउद्दौला ने। किसने बच्चा? शुजाउद्दौला ने भाग लिया था। तो बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? सत्रह सौ चौसठ को लड़ा गया था। एक तरफ आपके अंग्रेज थे और दूसरी तरफ देखा जाए तो बंगाल का नवाब क्या था? बंगाल का जो नवाब था उसका नाम मीर कासिम। अवध का नवाब जिसका नाम क्या है? शुजाउद्दौला। और दिल्ली का बादशाह शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय ने की संयुक्त सेना को अंग्रेजों ने क्या कर दिया था? पराजित कर दिया था। क्या कर दिया था? पराजित कर दिया था बक्सर के युद्ध में। और इससे तय हो गया था कि अब अंग्रेज भारत पर क्या करेंगे? शासन करेंगे। आगे देखिए, बक्सर का युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था? तो बक्सर का युद्ध बच्चा इलाहाबाद की संधि से, किसकी संधि से? इलाहाबाद की संधि से समाप्त हुआ था। इलाहाबाद की संधि कब हुई थी तो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। लेकिन बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौसठ में लड़ा गया था। कब? सत्रह सौ चौसठ में लड़ा गया था। यह संधि कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी। आगे देखिए, अवध का विलय किस गवर्नर जनरल ने ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया था? जो अवध था उसका विलय किस गवर्नर जनरल ने, किस गवर्नर जनरल ने अपने ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया था? तो लॉर्ड वेलेजली था बच्चा। कौन सा? लॉर्ड वेलेजली था। कौन सा बच्चा? कौन सा बच्चा? लॉर्ड वेलेजली ने कर लिया था अवध का विलय। और इसने यह आरोप लगाया था अवध के शासक पर कि अवध का शासन, अवध का शासन सुचारू रूप से नहीं चल रहा है। कैसा? सुचारू रूप से नहीं चल रहा है। कुशासन का आरोप लगाया था, सीधी सी बात है। किसका? कुशासन का। कुशासन का आरोप लगा करके, आरोप लगा करके, झूठा आरोप लगा करके लॉर्ड वेलेजली ने अवध को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था बच्चा। आगे देखिए, स्वतंत्र, स्वतंत्रता अवध राज्य की स्थापना किसने रखी थी? जो स्वतंत्र अवध राज्य की स्थापना किसने रखी थी? तो शहादत खान रखी थी। किसने बच्चा? शहादत खान रखा, रखी थी। इसे बुरहान उल मुल्क के नाम से जाना जाता है। इसका उपनाम क्या है? बुरहान उल मुल्क के नाम से जाना जाता है। स्वतंत्र अवध राज्य की स्थापना शहादत खान रखी थी। किसने बच्चा? शहादत खान रखी थी, जिसे बुरहान मुल्क उल मुल्क के नाम से जाना जाता है। अवध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कब हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट। लॉर्ड वेलेजली ने किया है कुशासन का आरोप लगा करके, लेकिन कब किया गया था? 1856 में। आगे देखिए, फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? फैजाबाद में जो फैजाबाद है वहां पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बताइए, अहमदुल्ला ने। किसने बच्चा? अहमदुल्ला ने। इकहत्तरवां क्वेश्चन है। किसने बच्चा? अहमदुल्ला ने। इसका ए बिल्कुल राइट आंसर है, ए इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिए, कानपुर में अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का दमन किसने किया था? कानपुर था बच्चा, यहां पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन किसने किया था? तो कैंपबेल ने किया था। किसने बच्चा? कैंपबेल ने किया था। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का दमन किसने किया था? कैंपबेल ने किया था। इसका बी बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा, कर्नल नील ने कहां पर किया था? कर्नल नील ने कहां पर दमन किया था? तो इलाहाबाद में बच्चा। कहां पर? इलाहाबाद में। आगे देखिए, झांसी में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन किसने किया था? तो ये जनरल यूरोज ने किया था। किसने बच्चा? जनरल यूरोज ने। ध्यान रखिए, अठारह सौ सत्तावन क्रांति में जो झांसी में महारानी लक्ष्मीबाई मारी गई थी, वो उसमें जनरल यूरोज वहां का सेनापति था, उसने महारानी लक्ष्मीबाई को मरने के लिए मजबूर कर दिया था। हालांकि इसके हाथों नहीं मरी थी वो, वो किले से कूद के मरी थी। और जनरल यूरोज ने यह कहा था कि पूरे भारत में केवल एक ये महिला रानी लक्ष्मीबाई मर्द थी, इसने ही कहा था जनरल यूरोज ने। महारानी की वीरता को देखते हुए। इलाहाबाद में विद्रोह का दमन किसने किया था? इलाहाबाद में विद्रोह का दमन किसने किया? तो मैंने जस्ट अभी आपको बताया था, कर्नल नील ने किया था। किसने बच्चा? कर्नल नील ने किया था। इसका ए बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिएगा, हरिश्चंद्र मैगनीज का प्रकाशन कहां से होता है? हरिश्चंद्र मैगनीज है बच्चा, इसका प्रकाशन कहां से होता है? तो वाराणसी से होता है। कहां से बच्चा? वाराणसी से होता है। जो आपकी हरिश्चंद्र पत्रिका है इसका वाराणसी से होता है बच्चा। कहां से होता है? बीस का बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिए, अलीग आंदोलन के प्रणेता कौन थे? जो अलीगढ़ है बच्चा, अली नहीं है, अलीगढ़ है ये। क्या है? अलीगढ़, या अलीग बोल सकते हैं, अलीगढ़। अलीगढ़ आंदोलन के प्रणेता कौन थे? आगा खां, सर अहमद खां, रशीद अहमद और सलीमुल्लाह। तो बच्चों इसके जो अलीगढ़ के आंदोलन था, मूवमेंट था, उसके प्रणेता थे वो सैयद अहमद खां थे। कौन थे बच्चे? सैयद अहमद खां थे। इसका बी बिल्कुल राइट आंसर है। आई क्वेश्चन देखिएगा, Aligarh Muslim Anglo Oriental college की स्थापना कब हुई थी, जिसे आज अलीगढ़ मुस्लिम, मुस्लिम यूनिवर्सिटी कहा जाता है? Aligarh Muslim Anglo Oriental college की स्थापना कब हुई थी? तो बच्चा उन 1875 को हुई थी। कब हुई थी बच्चा? 1875 को हुई थी। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है। फिर भी आपसे कहूंगा, आप इस सेशन पर लास्ट तक वही बने, बना रहेगा जो विजेता होगा, क्योंकि काफी लोग इसे छोड़ के जा चुके होंगे, ये बात सत्य है। लेकिन आप अगर रुके हुए हैं तो मैं वादा कर सकता हूं आपको एक दो से लेकर के पांच क्वेश्चन इस सेशन से मिल जाएंगे और आपकी तैयारी, आप इसमें आकलन भी कर सकते हो कि आपकी तैयारी कहां तक सही है। आप यू की, यूपी में वर्दी पहनने की तमन्ना रखते हो तो। आगे सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना बच्चों एनी बेसेंट ने की थी। किसने? एनी बेसेंट ने की थी। किसने की थी बच्चा? एनी बेसेंट ने की थी। इसका भी बिल्कुल right answer. Central Hindu college की स्थापना किसने की थी? तो एनी बेसेंट ने की थी। कहां पर की थी वो आप बताएंगे, वो आप बताएंगे कहां पर की थी। आगे दिया हुआ है, आगरा में राधा स्वामी सत्संग की स्थापना किसने की थी? तो शिवदयाल साहब ने की थी। किसने बच्चा? शिवदयाल साहब ने। आगरा में राधा स्वामी सत्संग मंदिर है उसकी स्थापना किसने की थी? शिवदयाल ने की थी बच्चा। किसने? शिवदयाल ने की थी। आगे देखिए, आगे दिया हुआ है, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो मदन मोहन मालवीय थे बच्चा। कौन थे? मदन मोहन मालवीय थे। पंडित मदन मोहन मालवीय ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी बच्चा। आगे देखिए, सरोजिनी नायडू कांग्रेस के किस सम्मेलन में अध्यक्ष बनी थी? बहुत महत्वपूर्ण, कलकत्ता में बच्चा, कहां पर? कलकत्ता में। इसका बी बिल्कुल सही आंसर है। सरोजिनी नायडू थी जो कांग्रेस के किस अधिवेशन में इसकी अध्यक्षता की थी? तो कानपुर। और सरोजिनी नायडू ही भारत की, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल बनी थी। क्या बनी थी बच्चा? राज्यपाल बनी थी। आगे दिया हुआ है कांग्रेस के किस अधिवेशन में जॉर्ज यूल प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष बने थे? तो मित्र इसका ए ऑप्शन सही है। कांग्रेस का जो तीसरा अधिवेशन हुआ था कहां पर? इलाहाबाद में। वहां पर कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज जो अध्यक्ष बने थे जिसका नाम जॉर्ज यूल है, उसकी अध्यक्षता कहां पर की थी? इलाहाबाद में की थी बच्चा। कहां पर? इलाहाबाद में की थी। चौरासीवां क्वेश्चन, काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? तो काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना बच्चा 1916 में की गई थी। कब? 1916 में की गई थी, पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा। पंडित मदन मोहन मालवीय द्वारा। ठीक, आगे चलें पिचासीवें क्वेश्चन पर, सेंट्रल हिंदू स्कूल CHI की स्थापना कब की गई थी? CHI की स्थापना, सेंट्रल हिंदू स्कूल है जिसकी स्थापना एनी बेसेंट ने की थी, कब की गई थी? तो अठारह सौ अट्ठानवे में। कब बच्चा? अठारह सौ अट्ठानवे में की गई थी। कब की गई थी? अठारह सौ अट्ठानवे में की गई थी। इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिए, कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हुआ था? कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था जिसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों एक ही मंच पर आए थे? तो ये लखनऊ था बच्चा। कौन सा था? लखनऊ। और कब हुआ था? 1916 में बच्चा। कब हुआ था? 1916 में लखनऊ अधिवेशन। आगे देखिएगा, 1920 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की बैठक कहां पर हुई थी? बैठक कहां पर हुई थी? तो बच्चा इलाहाबाद में हुई थी। कहां पर हुई थी? इलाहाबाद में हुई थी। इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, मॉडर्न हिस्ट्री है, मॉडर्न हिस्ट्री प्रश्न आते हैं, पूछे जाते हैं। अगला है, कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? बनारस अधिवेशन की बच्चों अध्यक्षता किसने की थी बताइए। तो यह जो की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। किसने बच्चा? गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। कांग्रेस का जो 1905 में बनारस में अधिवेशन हुआ था, इसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, जिन्हें महात्मा गांधी का, किसका मित्र? महात्मा गांधी जी का, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? राजनीतिक गुरु कहा जाता है। राजनीतिक गुरु कौन थे महात्मा जी, महात्मा गांधी जी के? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। और गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे? तो एम जी रानाडे थे। क्या थे मित्र? एम जी रानाडे, ये याद रखना आप लोग, एम जी रानाडे थे। आगे दिया हुआ है, चोरा चोरी कांड उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? किस जिले में हुआ था? तो ये गोरखपुर में हुआ। किसमें हुआ बच्चा? गोरखपुर में हुआ है।
गोरखपुर में हुआ। चोरा चोरी कांड बच्चा कहां पर हुआ था? गोरखपुर में हुआ था और 1921-22 में हुआ था ये, 1921-22 में दिसंबर का महीना शायद था, उसमें हुआ था। भीड़ ने, जो भीड़ थी आक्रोशित, जो आक्रोशित भीड़ थी आंदोलन के दौरान, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान, उसने थाने में जितने भी सिपाही थे उनको सबको बंधक बनाकर उस थाने में आग लगा दी थी। इसी घटना को देखते हुए गांधी जी ने कौन सा आंदोलन वापस लिया था, आप बताएंगे। आगे देखिए, स्वराज पार्टी की स्थापना कहां पर की गई थी बताइए, इंपॉर्टेंट, और किसने की थी? स्वराज पार्टी की स्थापना बच्चा इलाहाबाद में की। बाल गंगाधर तिलक, किसने? बाल गंगाधर तिलक, गंगाधर तिलक कहां पर की थी? इलाहाबाद में। कब की थी वो आप बताएंगे। आगे दिया हुआ है हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना कहां पर की गई थी? हिंदुस्तान रिपब्लिक एच आर ए, ये नाम भी लिखा सकता है, H R A, Hindustan Republic Association की स्थापना कहां पर की गई थी? तो कानपुर में की गई थी बच्चा। कहां पर की गई थी? कानपुर में की गई थी। आगे देखिए, आगे दिया हुआ है काकोरी कांड को कब अंजाम दिया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट है जो काकोरी कांड था बच्चा, काकोरी कांड सुना होगा आपने, इसको कब अंजाम दिया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? तो 9 अगस्त 1925 को। कब बच्चा? 9 अगस्त 1925 को इसको अंजाम दिया गया था। 9 अगस्त 1925 को काकोरी कांड को अंजाम दिया गया था बच्चा। आगे देखिए, उत्तर प्रदेश किसान सभा का गठन कब हुआ था? तो उत्तर प्रदेश किसान सभा का जो गठन है, 93वां क्वेश्चन है, 1918 में हुआ है। कब हुआ है? 1918 में हुआ। अच्छा बच्चा एक बात कहूंगा, ये जो क्वेश्चन है काकोरी कांड वाला, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन 9 अगस्त 1925 की डेट का आप लोग याद रखना, ठीक है। काकोरी कांड और किसान सभा का गठन कब हुआ है तो बता सकते हैं 1918 में हुआ है। अगला है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में नाई धोबी बंद आंदोलन चलाया गया था? नाई धोबी बंद आंदोलन चलाया गया था तो बता सकते हैं प्रतापगढ़ में। हाँ बच्चा, प्रतापगढ़ में। इसका सी बिल्कुल राइट आंसर है। 94, 95 क्वेश्चन, 1936 में अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का आयोजन कहां पर हुआ था? तो बता सकते हैं लखनऊ बच्चा, कहां पर? लखनऊ हुआ था। इसका डी बिल्कुल राइट आंसर है, डी बिल्कुल राइट आंसर है। आगे देखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उत्तर प्रदेश के किस शहर में अस्थायी सरकार बनाई गई थी? बहुत महत्वपूर्ण मित्र, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत छोड़ो आंदोलन, जो भारत छोड़ो आंदोलन है वो 8 अगस्त 1942 में हुआ था, ये शुरू हुआ था 8 अगस्त 1942 में शुरू हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उत्तर प्रदेश के किस शहर में, किस जिले में या शहर में अस्थायी सरकार बनाई गई? तो बलिया जिला था बच्चा। कौन सा? बलिया जिला था। इसका बी बिल्कुल सही आंसर है। इंपॉर्टेंट फैक्टर याद रखिएगा।
सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान नेहरू जी ने कहां से करबंदी आंदोलन चलाया था? कहां से करबंदी आंदोलन? बताइए इसका राइट आंसर क्या है? तो बच्चों इलाहाबाद से चलाया था, क्योंकि जो पंडित नेहरू जी थे वो इलाहाबाद में पैदा हुए थे और यहीं से इन्होंने करबंदी आंदोलन चलाया था। बच्चों कौन सा? करबंदी आंदोलन चलाया था। आगे देखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान नेहरू जी कहां बंद, हाँ हो गया ये, एक मिनट, नेहरू जी को कहां बंदी बनाकर रखा गया था? ये पूछा है कहां पर बंदी बनाकर रखा गया था। अठानवे क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या 98, इसका क्वेश्चन को इलाहाबाद बंदी बना दिया था। कहां पर बच्चा? इलाहाबाद में ही बंदी बनाया था, वहीं से इन्होंने आंदोलन शुरू किया, शुरू किया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वतंत्रता प्राप्ति तक इलाहाबाद में कितने अधिवेशन हुए थे? तो बच्चों दो अधिवेशन हुए थे। कितने बच्चे? दो अधिवेशन हुए थे। हाँ तो मित्र क्वेश्चन ये दिया हुआ था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्वतंत्रता प्राप्ति तक इलाहाबाद में कितने अधिवेशन हुए थे? बच्चों दो अधिवेशन हुए थे, दो अधिवेशन हुए थे। एक पहला अधिवेशन हुआ था वह जिसकी अध्यक्षता अंग्रेज ने की थी, वो अठारह सौ, अठारह सौ सतासी में हुआ था, और दूसरा कब हुआ वो आप बताएंगे। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन सॉरी तीन अधिवेशन हुए थे। कितने? तीन अधिवेशन हुए थे, इसको आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, 1937 के प्रांतीय विधानसभा चुनाव के पश्चात उत्तर प्रदेश में कितने नेतृत्व में सरकार का गठन किया गया था? तो ये मित्र आप बता सकते हैं, उत्तर प्रदेश में गोविंद बल्लभ पंत जो थे, जो उत्तर प्रदेश के पहले सीएम थे, उनके नेतृत्व में प्रदेश सरकार का गठन किया गया था। मित्र ये मेरा प्रयास था, एक छोटा सा प्रयास था। आशा करता हूं ये सेशन आपको जरूर समझ में आ जाएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दें। सेशन पर नए हैं तो सेशन को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और घंटी बजाकर ऑल पे सेलेक्ट कर लें, ताकि इसी तरीके का आप टेस्ट प्राप्त कर सके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।